नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम, इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। कुछ दिन पहले भारत ने Indus Waters Treaty या सिंधु जल संधि में संशोधन की मांग करते हुए पाकिस्तान को नोटिस भेजा था। नई दिल्ली का कहना है कि उसे यह नोटिस जारी करने के लिए इस्लामाबाद ने एक तरह से मजबूर किया था। भारत का कहना है कि पाकिस्तान ने पानी के बंटवारे को लेकर पड़ोसियों के बीच की दरारों को दूर करने के लिए दो पैरेलल प्रोसेसेस को आगे बढ़ाने पर जोर दिया। नोटिस ट्रीटी के आर्टिकल 12 के अंतर्गत जारी किया गया है। भारत सरकार ने कहा है कि उन्होंने जल वितरण संधि को letter as well as in spirit लागू करने में एक जिम्मेदार भागीदार का रोल अदा किया है। भारत सरकार का आरोप है कि पाकिस्तान की हरकतें अक्सर संधि के खिलाफ थीं और इसने भारत को ट्रीटी में मॉडिफिकेशन की मांग करने के लिए मजबूर किया। हम भारत सरकार के कदम को दो तरह से देख सकते हैं। एक, कि ये इंडिया का रिस्पॉन्स है क्योंकि पाकिस्तान भारत के हर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का विरोध करता है। अगर यही कारण है तो भारत का आइडिया होगा नोटिस से इस्लामाबाद पर दबाव आएगा और इंडिया के प्रोजेक्ट्स का विरोध करना वे बंद कर देंगे। ऐसी स्थिति में ये नोटिस या तो वापस ले लिया जाएगा या फिर उस पर कोई आगे और इमीडिएट फॉलोअप नहीं होगा कि एक तरह से मैटर को लिम्बो में रखा जाए। भारत के नोटिस को दूसरे तरीके से भी देखा जा सकता है, परंतु इसके लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस होंगे। इसके तहत भारत ट्रीटी में संशोधन करने के बारे में बहुत गंभीर है और ये नोटिस आने वाले महीनों और वर्षों में इसके कई स्टेप्स में से पहला कदम है। ये पहली बार नहीं है जब सिंधु जल संधि में संशोधन का आह्वान किया गया है। पाकिस्तान और भारत दोनों ने अलग-अलग समय पर दावा किया है कि यह ट्रीटी उनके राष्ट्रीय हितों के खिलाफ है। विवादों के बावजूद सच तो यह है कि यह ट्रीटी दोनों देशों के बीच सबसे लंबे समय तक चलने वाली ट्रीटी रही है।
भारत में संधि को डोमेस्टिक politics में भी खींचा गया है। ट्रीटी का अंतिम रूप और दोनों देशों के बीच हस्ताक्षर तब किया गया था जब कांग्रेस सत्ता में थी और जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे। इसी वजह से विपक्ष विशेष रूप से भारतीय जनसंघ, जो 1980 में भाजपा के गठन के पहले संघ परिवार से जुड़ी पार्टी थी, Indus Waters Treaty और इस मुद्दे पर सरकार की तथाकथित नरमी को क्रिटिसाइज करती रही। जब जवाहरलाल नेहरू द्वारा रैटिफिकेशन के लिए ट्रीटी पार्लियामेंट में लाई गई थी तो कई सांसदों ने इसका विरोध किया था। इनमें अटल बिहारी वाजपेयी भी शामिल थे। विपक्ष ने कहा था कि नेहरू पाकिस्तान के सामने झुक गए थे, कि उन्होंने कंसेशंस के बाद कंसेशंस दी। इसके बाद इस मामले को उन्होंने प्रोमिनेंस नहीं दिया, मतलब ऑपोजिशन के पार्टीज ने। हालाँकि संसद में कई बार बहस हुई और इस विषय विषय पर आ, कई प्रश्न भी पूछे गए। सितंबर 2016 के उरी हमले ने लेकिन भारत में डिस्कोर्स को बदल दिया। Indus Waters Treaty पर जल शक्ति मंत्रालय के अधिकारियों से बात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था, खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते, कि इंडस वाटर्स कमीशन की बैठक आतंक मुक्त वातावरण में ही हो सकती है। उस समय तक भारत सरकार ने स्ट्रेटेजिक टूल के रूप में नदी के पानी का उपयोग नहीं किया था। उरी हमले के बाद इंडस वाटर्स कमीशन की बैठकों का सस्पेंशन उस अभ्यास से डिपार्चर का संकेत देता है। इस साल महत्वपूर्ण राज्य चुनाव और अगले साल लोकसभा चुनाव हैं। इसका कोई जिक्र नहीं किया गया है अभी तक, लेकिन पाकिस्तान को लेटेस्ट नोटिस पर चर्चा या फिर सोचते समय इस मुद्दे को अवॉइड नहीं किया जा सकता है। तो सवाल ये उठता है, सिंधु जल संधि है क्या? भारत और पाकिस्तान के बीच ये समझौता कब हुआ था और किस तरह से हुआ था? इसका इतिहास क्या है और ट्रीटी कितनी सफल रही है अब तक? विभाजन के समय भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा सिंधु बेसिन के आर पार खींची गई थी। इसके परिणाम स्वरूप पाकिस्तान लोअर रिपेरियन टेरिटरी बन गया और भारत अपर रिपेरियन।
नौ साल की बातचीत के बाद 19 सितंबर 1960 को भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। विश्व बैंक तब आईबीआरडी कहलाई जाती थी। उसके देखरेख में नौ साल ये नेगोशिएशन चले थे। औपचारिक हस्ताक्षर समारोह कराची में था और जवाहरलाल नेहरू ने जनरल आयूब खान के साथ डॉटेड लाइन पर हस्ताक्षर किए थे। Indus Waters Treaty ने सिंधु बेसिन को दो भागों में विभाजित किया। पश्चिमी नदियाँ, सिंधु या फिर इंडस, झेलम और चेनाब, और तीन पूर्वी नदियाँ, सतलज, ब्यास और रावी। ट्रीटी ने सिंधु बेसिन के पानी के बंटवारे की योजना तैयार की। पश्चिमी नदियों पाकिस्तान के हिस्से में चली गई और पूर्वी नदी भारत को अलॉट की गई। लेकिन ट्रीटी पर हस्ताक्षर होने से पहले भारत और पाकिस्तान ने सिंधु बेसिन के पानी को कैसे शेयर किया था? मतलब बिफोर 1960। एक्चुअली अगस्त 1947 में विभाजन के तुरंत बाद सिंधु बेसिन के पानी को 4 मई 1948 के इंटर डोमिनियन एकॉर्ड द्वारा विभाजित किया गया था। इस समझौते से भारत को पाकिस्तान सरकार से वार्षिक भुगतान के बदले में बेसिन के पाकिस्तानी क्षेत्र में पर्याप्त पानी छोड़ने की आवश्यकता थी। लेकिन इस समझौते को कभी भी लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन के रूप में नहीं देखा गया था। भारत ने पश्चिमी नदियों से कैनाल्स के निर्माण के मदद के लिए पाकिस्तान को बासठ मिलियन पाउंड्स भी दिए थे। Indus Waters Treaty में दोनों देश के बीच सहयोग और सूचना के आदान प्रदान के लिए एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म स्थापित किया गया था। इसके तहत एक परमानेंट इंडस वाटर्स कमीशन की स्थापना की गई थी। सिंधु आयोग में दोनों देशों के एक-एक कमिश्नर होते हैं। इंडस ट्रीटीज उन मुद्दों को हल करने के लिए स्पेसिफिक प्रोसीजर्स को भी निर्धारित करती है जो उत्पन्न हो सकते हैं। प्रश्न या फिर क्वेश्चंस आयोग द्वारा डिसाइड या फिर रिजॉल्व किए जाते हैं। मतभेद या डिफरेंसेस एक न्यूट्रल एक्सपर्ट द्वारा हल किए जाते हैं और विवादों या फिर डिस्प्यूट्स सात सदस्य वाली कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास भेजा जाना चाहिए। भारत सरकार के अनुसार दोनों देशों के बीच वर्तमान कॉन्फ्लिक्ट जो नोटिस दिया गया है, पाकिस्तान द्वारा मतभेदों को दूर करने के लिए दो पैरेलल प्रोसेस की मांग पर जोर देने से उत्पन्न हुआ है।
मतभेद सुलझाने के लिए इस्लामाबाद ने न्यूट्रल एक्सपर्ट्स और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की मांग साथ साथ की। नई दिल्ली को इससे आपत्ति है। 1988 की घटनाओं में वर्तमान मतभेदों की रूट्स का पता लगाया जा सकता है। प्रारंभिक डिफरेंसेस तब शुरू हुई जब भारत ने झेलम नदी की एक ट्रिब्यूटरी पर किशनगंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की योजना शुरू की। पाकिस्तान ने किशनगंगा प्रोजेक्ट पर आपत्ति जताई क्योंकि नीलम नदी पर एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की उसकी अपनी योजना का प्लान बन रहा था। किशनगंगा को पाकिस्तान में नीलम नदी के नाम से जाना जाता है। विवाद कई प्रोसेसेस से गुजरा। अंततः भारत ने 2010 में कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन गठित करने की पाकिस्तान की मांग को स्वीकार कर लिया। ये एकमात्र समय है जब इस तरह की अदालत आयोजित की गई जिस पर दोनों पक्ष सहमत थे। 2013 में इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने पाकिस्तान की आपत्तियों को सही नहीं पाया। फिर भी भारत को परियोजना के डिजाइन में कुछ मॉडिफिकेशंस करने को कहा। Kishanganga run of river hydro electric project का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मई 2018 में किया, लेकिन पाकिस्तान ने इसका विरोध करना जारी रखा है। साथ ही रातले प्रोजेक्ट को अपने प्रोटेस्ट में जोड़ा है और न्यूट्रल एक्सपर्ट के साथ कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के लिए भी कहा है। भारत द्वारा पाकिस्तान को बासठ साल पुरानी सिंधु जल संधि में अमेंडमेंट्स के लिए नोटिस देने के ठीक दो दिन बाद द हेग में एक नई कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने सुनवाई शुरू की। भारत प्रोसीडिंग्स ज्वाइन नहीं कर रही है। विश्व बैंक ने अक्टूबर 2022 में एक न्यूट्रल एक्सपर्ट भी नियुक्त किया था। भारत ने इस महीने के अंत में बैठक में भाग लेने की प्रतिबद्धता जताई है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रिश्ते तो नाजुक हैं ही। बीजेपी की विदेश नीति अक्सर डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूएंसी को फैक्टर करके तय किया जाता है। पानी बहुत इमोशनल इशू है। पाकिस्तान में पिछले वर्ष रेजीम चेंज हुआ है।
वहाँ राजनीतिक टर्बुलेंस अभी भी रिकरिंग फिनोमिनन है। हिंदुस्तान में आम चुनाव मात्र 400 दिन के करीब दूर हैं। इन हालातों में हम उम्मीद करते हैं Indus Waters Treaty कायम रहेगी और संवाद से ही मतभेदों का समाधान होगा। कहा जाता है कि आप अपने मित्र तो चुन सकते हैं, लेकिन अपने पड़ोसी या फिर नेबर्स नहीं चुन सकते। जियोपॉलिटिकल इंडियन सब कॉन्टिनेंट का यही इक्वेशन रहेगा। नमस्कार।